पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि इंडियन प्रीमियर लीग के तेरहवें सीज़न का सत्ताईसवां मुकाबला मुंबई इंडियंस और Delhi Capitals के बीच अबू धाबी के मैदान पर खेला गया, जहाँ पर इस मैच में दिल्ली के कप्तान Shreyas Iyer ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और Shikhar Dhawan के अर्धशतक के दम पर बीस ओवर में चार विकेट खोकर एक सौ बासठ रन दिल्ली की टीम ने बनाए पहले बल्लेबाजी करते हुए और मुंबई इंडियंस के सामने एक रनों का लक्ष्य रखा। तो वहीं मुंबई के खिलाफ पृथ्वी शॉ अपनी पहले वाली लय बरकरार नहीं रख पाए। दरअसल वो ट्रेंट बोल्ट की गेंद पर ही चार रन बनाकर कुणाल पांड्या के हाथों कैच आउट हो गए। तो वहीं दिल्ली को दूसरा झटका अजिंक्य रहाणे के रूप में लगा, जो कि पंद्रह गेंदों में पंद्रह रन ही बना सके। तो ऐसे में दिल्ली की टीम जब मैदान पर उतरी थी तो लगातार दो झटके खाने के बाद Shikhar Dhawan ने एक छोर से पारी को संभाले रखा और फिर तीसरा झटका कप्तान Shreyas Iyer के रूप में दिल्ली की टीम को लगा, जिन्होंने Shikhar Dhawan के साथ अच्छी साझेदारी की, लेकिन वो तैतीस गेंदों में बयालीस रन बनाकर कुणाल पांड्या के शिकार बने। और वहीं Shikhar Dhawan ने आज के इस मुकाबले में उनतालीस गेंदों पे ही अपना अर्धशतक जड़ा और दिल्ली का चौथा विकेट मार्कस स्टोइनिस के रूप में गिरा, जो कि आठ गेंदों में तेरह रन बनाकर रन आउट हुए। हालाँकि आज के मुकाबले में भले ही दिल्ली की तरफ़ से कोई और बल्लेबाज अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाया, लेकिन Shikhar Dhawan ने उनहत्तर रनों की पारी खेलकर ये बता दिया कि आखिरकार मुश्किल वक्त में वो दिल्ली की टीम के लिए रन बनाना जानते हैं। तो एक रनों के लक्ष्य के जवाब में उतरी मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ़ से पहले जो ओपनिंग करने आए वो थे Rohit Sharma और Quinton de Kock, जहाँ पर Rohit Sharma तो पाँचवें ओवर की छठी गेंद पर ही कगिसो रबाडा के हाथों में एक आसान सा कैच थमा बैठे, जिसके चलते आज के इस मुकाबले में Rohit Sharma ने मात्र पाँच रन ही बनाए। तो वहीं फिर पारी को संभाला Quinton de Kock और सूर्य कुमार यादव ने, जहाँ पर Quinton de Kock ने अच्छी बल्लेबाजी करते हुए छत्तीस गेंदों में तिरपन रनों की शानदार पारी खेली। हालाँकि वो भी पृथ्वी शॉ को एक आसान सा कैच थमा बैठते हैं, जिसके चलते आज के इस मुकाबले में उन्होंने चार चौके और तीन छक्के लगाए। तो वहीं इन दोनों ही बड़े खिलाड़ियों के आउट होने के बाद ईशान किशन और सूर्य कुमार यादव ने पारी को संभाले रखा और सूर्य कुमार यादव ने आज के इस मुकाबले में काफ़ी शानदार बल्लेबाजी की। तो एक तरफ़ से ईशान किशन ने भी मुंबई इंडियंस की टीम को लय में बरकरार रखा। हालाँकि जिसके बाद पंद्रहवें ओवर की छठी ही गेंद पर Shreyas Iyer के हाथों कगिसो रबाडा ने सूर्य कुमार यादव को तिरपन रनों के निजी स्कोर पर ही आउट करवा दिया और सूर्य कुमार यादव ने यहाँ पर शानदार बल्लेबाजी करते हुए बत्तीस गेंदों में तिरपन रनों की पारी खेली। तो वहीं सूर्य कुमार यादव के आउट होने के बाद हार्दिक पांड्या मैदान पर आते हैं और हार्दिक पांड्या को कैच आउट करवाते हैं मार्कस स्टोइनिस मात्र दूसरी ही गेंद पर। जी दोस्तों, मार्कस स्टोइनिस की इस गेंद को देखकर तो सभी को मज़ा ही आ गया था। दरअसल हार्दिक पांड्या पूरे लय में दिखाई दे रहे थे वो छक्का मारते हुए, लेकिन ऐसा कुछ भी ना हो सका और हार्दिक पांड्या का विकेट ज़ीरो रन पर ही गिर जाता है। तो इसमें दोस्तों अब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि इस मुकाबले को देखने के बाद आप दोनों ही टीमों को दस में से कितने अंक देना चाहोगे। आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।